आज हम बनाएंगे बहुत ही चटपटा सा मज़ेदार achari chicken. Chickencurry, chicken korma खाकर आप तंग आ चुके हो तो इस achari chicken को ज़रूर बनाएं। यहाँ पर हम लेंगे वन के जी chicken बोन्स के साथ, आप बोनलेस भी ले सकते हो। क्वार्टर टीस्पून हल्दी पाउडर लेंगे, one and half teaspoon red chilli powder लेंगे। अगर आपको ज़्यादा चटपटा पसंद है तो टू टीस्पून शामिल कर लें। हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर लेंगे, क्वार्टर टी स्पून गरम मसाला पाउडर लेंगे, वन टीस्पून chicken मसाला लेंगे, two teaspoon ginger garlic paste लेंगे, हाफ़ टी स्पून नमक शामिल करेंगे, हंड्रेड ग्राम दही शामिल करेंगे। chicken को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। Quarter teaspoon red food colour शामिल करेंगे। chicken को थर्टी मिनट्स के लिए मैरिनेट करेंगे जब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है वन एंड हाफ टी स्पून राई, वन टीस्पून ज़ीरा, क्वार्टर टीस्पून से कम मेथी दाना लिया है। इन मसालों का फाइन सा पाउडर तैयार कर लेते हैं। एक खुले मुंह का बर्तन ले लेंगे, कढ़ाई, लगन जो भी हो। फिफ्टी एम एल ऑयल शामिल करेंगे। इसके बाद हाफ़ टी स्पून राई, क्वार्टर टी स्पून ज़ीरा, दो पिंच मेथी दाना ऑयल में शामिल कर लेंगे। जब राई का दाना फूट जाएगा तब हम इसमें थोड़ा सा हरा मसाला शामिल करेंगे। पाँच अदद हरी मिर्च, पंद्रह करी पत्ते, हाफ कप धनिया पत्ता शामिल करेंगे। हरे मसाले को ऑयल में थोड़ा सा फ्राई करेंगे। पाँच अदद लाल बघार की मिर्च भी शामिल कर लेंगे। लाल मिर्च को भी थोड़ा सा फ्राई करेंगे। फ्लेम मीडियम रखेंगे। करी पत्ता, हरी मिर्च अच्छे से फ्राई होने के बाद हम इसमें से आधा निकाल लेंगे। लाल मिर्च हम सारी निकाल लेंगे। इस निकाले हुए बघार को हम साइड में रख देते हैं और भगोने में जो बघार है हम इसमें chicken शामिल कर देते हैं। इस तरह बघार में chicken शामिल करने से सारे बघार का फ्लेवर chicken में अच्छे से जज्ब हो जाएगा ऑयल के साथ। बघार में chicken शामिल करने के बाद हम chicken को बघार के साथ थोड़ा सा भून लेंगे मीडियम फ्लेम पर। तीन से चार मीडियम साइज़ के टमाटर ग्राइंड कर लेंगे और इस ग्राइंड किए हुए टमाटर को chicken में शामिल कर देंगे। यहाँ पर मैंने कच्चे टमाटर ही ग्राइंड कर लिए हैं। chicken को मीडियम फ्लेम पर टमाटर की ग्रेवी सूखने तक कुक करेंगे।
यहाँ पर मैंने टेन मिनट्स तक chicken को मीडियम फ्लेम पर कुक किया है। chicken में अभी भी थोड़ी सी ग्रेवी है, इसको ड्राई होने देते हैं। हमें हल्के हाथों से chicken को मिक्स करते रहना है, नहीं तो ये तले पर चिपक जाएगा टमाटर की वजह से। chicken की ग्रेवी तकरीबन ड्राई हो चुकी है। इस स्टेज पर हमने जो chicken का मसाला, achari chicken का मसाला रेडी किया था, इसको हम इसमें शामिल कर देंगे। इस मसाले को जब थोड़ी सी ग्रेवी बाकी हो तभी शामिल कर दें और chicken के साथ थोड़ा सा भून लें। chicken में से ऑयल रिलीज़ होने तक हम इसको भूनेंगे। यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का नींबू लिया है और इसका जूस इसमें ऐड कर दिया है। अगर छोटे नींबू हो तो दो नींबू ले लें। आप देख सकते हैं chicken से ऑयल रिलीज़ हो रहा है। जब chicken से ऑयल रिलीज़ हो रहा हो तो उस वक्त हम इसमें थोड़ी सी तली हुई अनियन शामिल कर देंगे। ये ऑप्शनल है। इस achari chicken को आप बघारा राइस दालचे के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है दालचा और बघारा राइस के साथ। इस स्टेज पर हम इस achari chicken को कवर कर देंगे ताकि इसका ऑयल जल्द से ऊपर आ जाए। दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर रखेंगे। आप देख सकते हैं सारा ऑयल ऊपर आ चुका है। आप देख सकते हैं chicken भी अच्छे से कुक हो चुका है। chicken हड्डी से नहीं छूटना चाहिए, तभी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अभी हमारा Hyderabadi achari chicken बनकर रेडी है। थोड़ा सा धनिया पत्ते से गार्निश करेंगे और जो बघार हमने निकाला था वो इस स्टेज पर हम इसमें शामिल कर देंगे। बघार शामिल करने के बाद हम फ्लेम ऑफ कर देंगे। अभी हमारा Hyderabadi achari chicken खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। Hyderabadi achari chicken की रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching my video.